बोच्वागत है आपका मेरे चैनल हिंदी टेक्निक्स में दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है बहुती आसन बहुती छोटा सा टॉपिक है आप उस वीडियो को देखकर इस मेरी वीडियो को देखकर आप कहेंगे कि ये भी कोई बताने वाली बात है लेकिन दोस्तों आप सभी को ये पता है लेकिन बहुत सारे ऐसी लोग होते हैं जो नया नया कंप्यूटर खरीते हैं नया नया लैप्टॉप खरीते हैं उनके लैप्टॉप में या कंप्यूटर में जो डेट के प्रब्लम आ जाती है डेट गलत हो जाती है टाइम गलत हो जा जिससे के मैं कोई भी नया वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो अगर आप जानते हैं किस तरह से लैप्टॉप का या कंप्यूटर का विंडो सेवन का किस तरह से टाइम और डेट चेंज किया जात तो आपको दोस्तों क्या करना यहां पर एक बार क्लिक करना है जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे ऊपर एक घड़ी आपको शो होने लगेगी और यहां पर डेट का कलेंडर शो होने लगेगा उसके जस्त नीचे आपको मिलेगा चेंज डेट एंड टाइम का ओप्शन तो दोस्तों यहां पर आपको क्लिक कर लेना है जैसे ही आप यहां पर क्लिक करेंगे तो यह नया विंडो ओपन हो जाएगा ठीक फ्रेंट्स तो यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा देखिए यहां पर डेट टाइम एडिशनल क्लॉक्स इंटरनेट टाइम तो दोस्तों आ यहां पर update now करना है सिर्फ जैसी आप update now करेंगे तो time has been updated successfully का message आएगा और आपका time automatically सही हो जाएगा लेकिन आप manually इसको सही करना चाहते हैं तो आप ये corner वाले option में जाएंगे और यहां पर सबसे पहले अपना जो time zone है वो zone चुनेंगे दोस्तों ये पूरे world के लिए है आप क इंडिया में time सबसे best दिखाएगा इसके लाव अगर आप कहीं और हैं धाका में हैं तो इसको select करिए आप कहीं और हैं तो आप उस जगह को लोकेशन को आप select कर सकते हैं दोस्तों तो यहां पर यह हम इंडिया के अंदर है तो chain नहीं कॉलकाता वाला option select करके okay कर देते हैं उ तो दोस्तों बहुत ही चोटा सा बहुत ही आसान सा process है इसके अलावा फिर भी अगर आपको कोई problem होती है तो मेरे comment section में आगे मुझे सकते हैं मैं आपका reply करूंगा okay friends हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक मिलते हैं फिर सिख नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए